प्रोजेक्शन ड्रॉब करने के लिए एक इंच परकार खोलो और उसका एक सरक्ल ड्रॉब करता हूँ कि देखें और इसके फूर इक पॉल पाउस में डिवाइड करना हूँ कि लाइन आपके बिल्कुल सीधी होनी चाहिए अब क्विश्चन में ग्रेटीक्यूल इंट्रॉबल पंद्रा दिया गया है ग्रेटीक्यूल मतलब लेटिटीड और लॉंगिटूड के बीच का इंट्रॉबल वो पंद्रा है तो आपने डी रखकर पंद्रा डिगरी के कोन बना लेने हैं पंद्रा फिर अगला इंट्रॉबल में पंद्रा पे होगा यानी तीस फॉर्टीफाइब 60 और 75 पे इन लाइन्स को आपने सेंटर से जोन कर लेना इस तरह से अब बाकी जो हमने बहां डॉट रहे हैं इन्हें रब कर दो यह हमारा हो गया नौर्थ सॉथ इस्ट एंड वेस्ट अब एन पॉइंट से एक पैरलल लाइन आपने ड्रॉव करने हैं किसी भी लेंध की करो इस तरह से अब फिफ्टी डिग्री वरी लाइन जो है इसे हमने एक्स्टेंड करना है लाइन बिल्कुल सीधी होनी जाए इसी तरह से यह देखो यहां से आपने यह एक्स्टेंड करनी इसी तरह से ही थाई फिर यह और आखिर में यह हमारे पास हो गया पॉइंट यहां पर कि पॉइंट बी पॉइंट सी डी एंड ए बाकी जो एक्स्टर रहन है उससे मिटा दीजिए अब आपने परकार को एन ए जितना खोलना है देखो इस तरह से और इसका एक सरकल ड्रॉ करता है सरकल आपका बड़ा होएगा मेरे पास पेपर छोटा है इसलिए कटेगा लेकिन आपके प्रैक्टिकल के फाइल नम पड़ी है इसलिए वह साइट पे आजाएगा इस तरह से और इसका पॉइंट आपने मार कर लाना है फिर परकार को बी एन जितना इतना खोल कर पहले वाले पॉइंट से ही आपने सरकल को ड्रॉ करना है फिर उसी तरह से एन जिए फिर से एंटर में रखकर कर रखकर को ड्रॉ करना है दी ए फिर दी एंट इतना तो करना है और सबसे लास्ट में एन एंट इए अग्स यह सरकल आपने ड्रॉक इस तरह से और यह आपके लेटिटूट्स बन गए इसमें लैटिटूट्स की शेप सरकल में आती है अब हमने मरीडियंस क्यूंकि ग्रैटिक्यूट इंट्रॉबल फिफ्टिन डिग्री है तो जिस तरह से हमने लैटिटूट्स पंद्रा तीस पैंतालीस पर ड्रॉ किया है इसी तरह से आपने मरीडियंस भी ड्रॉ कर लेने हैं इसके लिए डी को सेंटर में रखकर पॉइंट मार कर लेने हैं ताकि हमारी मरीडियंस जो है वो भी एक सीधी लाइन में आए सबसे पहले एक मरीडियंस आपने ड्रॉ करनी है इस तरह से अब क्योंकि इंट्रवल इनके बीच में भी 15 डिगरी है सेंटर में डी रखो और 15 डिगरी के इंट्रवल पर मार कर दो यह दस है पंद्रा तीस पैंताली साथ पेशैतर और यंब्ब्ब्ब्ब्ब इसी तरह से दूसे तरफ को भी 15 तीस पैंताली साथ पेशैतर और अब इसे घूमादो शिय्ट को और दूसरी तरफी लाइन्स को ड्रॉ कर लोग् कर दस है 15, 30, 45, 60, 55 और नबे, इसी तरह से 30, 45, 60, 55 और नबे, हमारी सारे पॉइंट्स मार्क होगे मेरीडियन्स के, अब आपने इन पॉइंट्स को सेंटर से जोइन करते जाने हैं, कि आपके सेंटर से ही, क्रॉस होनी चाहिए, यहां से ही सभी लाइन्स को आपने ड्रो करना है, इस तरह से सभी मेरीटियन समने 15-degree interval बे रोकर नी इस प्रोजेक्शन के शेप संडाल जैसे दिखाए देती है यहां पर थोड़ा सा लाइन गड़बर होगी है आपने इसे दिवकुल सीधा ही ट्रॉप यह इसका सेंटर है फिर इसके हमने नम्री कदने 0-degree 15-degree 30-degree 45-degree 60-degree 75-degree and 90-degree यह हमारा आ गया इस्ट फिर 105-degree 120-degree 135-degree और यहां पर आपके पास आये 180-degree इसी तरह से 15-degree 30-degree अगर यह इंट्रवल थर्टी का होता तब ती साथ और नपे ही हमरे पास मरी इंस बन में थी तरह यह आपका आपके यह आपके यह आपके यहां पर 90-degree east-degree west east-degree 105 120-degree 135-degree 150-degree and 165-degree यह सारी आपके होगी meridians अब हमने latitudes को भी मार्क करना है इनकी जो ग्रेटीकूल इंट्रवल इनके बीच की दूरी वो भी 15-degree है तो सबसे पहले हमने n और a के circle ट्रॉ किया था यह आपका है 15-degree का फिर n b 30 n c 45-degree then 60-degree और 75-degree और सेंटर आपका आगया 90-degree यानी पोल यह हमारी projection बनगे नमोलिक प्रोजेक्शन इसके नीचे आपने लिखतना है scale scale मैंने question में लिखी है 1 upon 250 scale आ जाएगा 1 upon 250 million यह आपने stencil से लिखते नहीं और gratitude interval 50 degree और इसका heading आपने देना है जैनिथ यह सब आपने stencil से लिखना है नमोनिक जी इसमें silent होता है पूलर केस यह पूलर जैनिथल नमोनिक प्रोजेक्शन जैनिथल प्रोजेक्शन में क्योंकि हमने पिछले लेक्चर में पहले भी मैंने आपको बताया था कि shape of latitude जो है हमेशा circles में रहती है और मेरीडियन जो है वो सीधी लाइन होती है और ऐसा लगता है कि यह केंद्रिये के भाग से radiate यानि different directions में जारी है तो यह आपकी प्रोजेक्शन त्यार होगी जिसका नाम है नमोनिक जैनिथल मैप प्रोजेक्शन और